हेलो दोस्तों, हमने अपने पिछले सेशन में बात की थी राष्ट्रपति के महाभियोग की, और राष्ट्रपति के महाभियोग की जो चर्चा थी वह क्या थी, article किसमें थी, article 61 में थी। article 61 में क्या थी, राष्ट्रपति का महाभियोग की चर्चा थी, यानी इंपीचमेंट ऑफ प्रेसिडेंट, यानी भारत के राष्ट्रपति को उसके पद से कैसे हटाया जा सकता है, इसके बारे में हमने चर्चा की थी article 61 में, और हमने इस article 61 की चर्चा की थी अपने लास्ट लेक्चर में। तो हमने अपने लास्ट लेक्चर में राष्ट्रपति के महाभियोग के बारे में सारी जानकारी अच्छी तरह से प्राप्त कर ली थी। अब बात करेंगे हम article 62 की, और article 62 के बाद हम बात करेंगे राष्ट्रपति की शक्तियों के बारे में कि राष्ट्रपति के पास कौन-कौन सी शक्तियां होती हैं। तो चलिए आप पहले बात कर लेते हैं article 62 के बारे में, फिर बढ़ते हैं राष्ट्रपति की शक्तियों के बारे में। चलिए दोस्तों बात करते हैं article 62 की। तो article 62 में कहा गया है कि मान लीजिए यदि राष्ट्रपति की अचानक आकस्मिक मृत्यु हो जाती है या वह त्यागपत्र दे देते हैं, तो ऐसी स्थिति में राष्ट्रपति पद क्या हो जाएगा, राष्ट्रपति पद क्या हो जाएगा, खाली हो जाएगा। तो ऐसी स्थिति में क्या किया जाए उसकी चर्चा हमारे article 62 में है। तो हम देखते हैं। तो मान लीजिए यदि कोई राष्ट्रपति है तो उसने, उन्होंने अपने पद से क्या दिया, या तो उनकी मृत्यु हो गई या उन्होंने त्यागपत्र दे दिया, त्यागपत्र दे दिया। तो ऐसी स्थिति में क्या हो जाएगा, राष्ट्रपति पद क्या हो जाएगा, खाली हो जाएगा, राष्ट्रपति पद क्या हो जाएगा, रिक्त हो जाएगा। तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, ऐसी स्थिति में article 62 कहता है कि ऐसी स्थिति में जो उपराष्ट्रपति होता है वह राष्ट्रपति, जो उपराष्ट्रपति होता है, उपराष्ट्रपति वह क्या हो जाता है, वह राष्ट्रपति बन जाता है। और यह कैसे बन जाता है, यह अस्थायी समय के लिए बनता है। कैसे, अस्थायी होता है। जो उपराष्ट्रपति को राष्ट्रपति बनाया गया है वह कैसे, अस्थायी समय के लिए, यानी इसका समय निश्चित नहीं है। और इसको इसलिए बनाया जाता है क्योंकि अभी हम आगे पढ़ेंगे राष्ट्रपति की शक्तियों के बारे में, तो वहाँ पर हम देखेंगे कि जो राष्ट्रपति होता है वह तीनों ही सेनाओं का क्या होता है, प्रमुख होता है। तो ऐसी स्थिति में उस पद को खाली नहीं रखा जा सकता क्योंकि वह बहुत ही महत्वपूर्ण पद होता है। तो इसलिए उसके कभी भी ऐसा वक्त आए कि यदि राष्ट्रपति की मृत्यु हो जाए या त्यागपत्र दे दें, तो ऐसे समय जब राष्ट्रपति पद रिक्त हो जाता है तब उपराष्ट्रपति को कुछ समय के लिए यानी अस्थायी समय के लिए राष्ट्रपति बना दिया जाता है। तो राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति को राष्ट्रपति बना दिया जाएगा और फिर कितने छः महीने के अंदर अंदर छः माह के अंतर्गत क्या होगा, राष्ट्रपति का क्या होगा, राष्ट्रपति का निर्वाचन होगा, यानी चुनाव कराए जाएंगे। यानी छः महीने के अंतर्गत अंदर क्या हो जाएगा, चुनाव हो जाएगा और नए राष्ट्रपति का निर्वाचन हो जाएगा। और जैसे ही राष्ट्रपति, नए राष्ट्रपति का निर्वाचन होगा तो जो हमारे उपराष्ट्रपति जो अस्थायी समय के लिए राष्ट्रपति बने थे वह क्या हो जाएंगे, अपने पद से हट जाएंगे और पुनः अपने उपराष्ट्रपति पद पर आ जाएंगे। और जो नए राष्ट्रपति हैं वह क्या हो जाएंगे, अपने पद पर बैठ जाएंगे। तो ये था हमारे article 62। Article 62 में बात की गई है कि यदि आकस्मिक मृत्यु हो जाती है किसी राष्ट्रपति की या वो, वह अपने पद से त्यागपत्र दे देते हैं, तो ऐसी स्थिति में अस्थायी समय के लिए उपराष्ट्रपति को राष्ट्रपति बना दिया जाएगा और छः माह के अंतर्गत, छः माह के अंतर्गत चुनाव कराए जाएंगे और नए राष्ट्रपति पद, रा-, नए राष्ट्रपति का निर्वाचन किया जाएगा। और जैसे ही नए राष्ट्रपति का निर्वाचन हो जाएगा तो जो उपराष्ट्रपति है वह पुनः अपने उपराष्ट्रपति पद पर आ जाएगा। तो ये थे article 62। अब हम बात करेंगे आर्ट-, अब हम बात करेंगे राष्ट्रपतियों की, राष्ट्रपति की शक्ति के बारे में। चलिए दोस्तों बात करते हैं राष्ट्रपति की शक्तियों के बारे में। तो इसमें सबसे पहला नंबर आता है सैन्य शक्ति। सबसे पहला नंबर आता है सैन्य शक्ति। तो राष्ट्रपति के पास सैन्य शक्ति में क्या शक्ति होती है? तो जैसा कि हमने अभी पहले बताया कि जो राष्ट्रपति होता है वह तीनों सेनाओं का, तीनों सेनाओं का प्रमुख होता है, तीनों सेनाओं का प्रमुख होता है। यानी जो, जो राष्ट्रपति होता है वो तीनों सेनाओं का कमांडर होता है। और इसी के साथ कि राष्ट्रपति क्या करता है, जैसे किसी देश के साथ युद्ध हो रहा हो तो युद्ध प्रारंभ करने का आदेश कौन देता है? राष्ट्रपति देता है। और युद्ध विराम की घोषणा कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। यानी युद्ध आरंभ करने, आरंभ या विराम की जो घोषणा है वह कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। तो ये थी क्या है राष्ट्रपति की सैन्य शक्ति कि राष्ट्रपति तीनों सेनाओं का प्रमुख होता है, इसलिए वह युद्ध आर-, आ, आ, युद्ध को आरंभ करने की और विराम करने की घोषणा करता है। ठीक, अब चलिए बात करते हैं दूसरी शक्ति के बारे में। दूसरी शक्ति है राजनीतिक शक्ति। राजनीतिक शक्ति, राजनीतिक शक्ति में, अ, जैसे हमारे देश से, अ, I F S यानी इंडियन फॉरेस्ट, फॉरेन सर्विसेज से जो सिलेक्ट होकर जो ऑफिसर बनते हैं उन्हें विदेश में राजदूत के रूप में भेजा जाता है। राजदूत के रूप में भेजा जाता है तो उनको जो भेजने का कार्य है वह कौन करता है? राष्ट्रपति। यानी जो राजदूतों को, विदेश भेजा जाता है, उसको किस, उनको कौन भेजता है? राष्ट्रपति भेजता है। और जो विदेश से भी, जो विदेश से भी क्या आते हैं, राज, विदेश के राजदूत हमारे देश में आते हैं, उनको हमारे देश में आने की अनुमति भी कौन देता है? राष्ट्रपति देता है। और जो हमारे मंत्री परिषद में जो भी मंत्री होते हैं, वह जब भी कभी भी विदेश दौरे पर जाते हैं तो ऐसी स्थिति में तो उनको जो मंत्री होते हैं उनको राष्ट्रपति की अनुमति लेनी होती है विदेश दौरे में जाने के लिए। तो यहाँ पर क्या हुआ, राजनीतिक शक्ति में बात करेंगे तो जो हमारे भारत के राजदूत हैं उनको विदेश जाने की अनुमति कौन देता है? राष्ट्रपति देता है। और विदेशी राजदूतों को भारत में आने की अनुमति राष्ट्रपति देता है। और जो हमारे मंत्रिपरिषद में जो भी मंत्री होते हैं उनको विदेश दौरे पर जाने की अनुमति कौन देता है? राष्ट्रपति देता है। तो यह थी राजनीतिक शक्तियाँ। अब आगे बात करेंगे हम, आगे हम बात करेंगे विधायी शक्ति के बारे में। आगे हम बात करेंगे विधायी शक्ति के बारे में, यानी लेजिस्लेटिव पावर। तीसरे नंबर की क्या है? विधायी शक्ति। विधायी शक्ति, विधायी शक्ति में क्या है, इसको इंग्लिश में कहते हैं हम लेजिस्लेटिव पावर। नाम ही से पता चल रहा है, यानी विधेयक, यानी कानून के बारे में जो भी शक्तियां हैं वह क्या है? विधायी शक्ति है। तो इसमें क्या क्या है, जैसे कि जब संसद में कानून बनाने की, कानून बनाने के लिए सत्र बुलाए जाते हैं, अब इनकी चर्चा हम आगे करेंगे, अभी केवल यह समझ लीजिए कि कानून बनाने के लिए सत्र बुलाए जाते हैं। तो जो सत्र बुलाता है उसको आहूत कौन कराता है? राष्ट्रपति कराता है। और जो सत्रावसान कराते हैं वो राष्ट्रपति कराते हैं। क्या होता है, राष्ट्रपति क्या करते हैं, दो काम करते हैं। जो कानून बनाने के लिए संसद में मंत्रियों को, विधायकों या सांसद, सांसदों को जो बुलाया जाता है उसके लिए सत्र आहूत कौन कराता है? राष्ट्रपति कराता है। और सत्रावसान कौन करता है? राष्ट्रपति ही करता है। और जब वह कानून जो विधेयक है वह संसद से पास होता है, फिर क्या होता है, उसको कानून बनने के लिए, कानून तभी बनता है जब राष्ट्रपति उस पर हस्ताक्षर करें। तो उस विधेयक पर हस्ताक्षर कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। जब वह विधेयक पर साइन कर देता है तो क्या हो जाता है, वह एक कानून बन जाता है। ठीक, तो राष्ट्रपति आहूत कराता है, सत्रावसान कराता है। राष्ट्रपति क्या करता है, विधेयक पर क्या करता है, विधेयक पर हस्ताक्षर करता है, विधेयक पर हस्ताक्षर करता है। ठीक, तो ये क्या है, विधेयक। और विधेयक पर ऐसे जैसे मान लीजिए कि राष्ट्रपति को किसी विधेयक में थोड़ी दिक्कत होती है तो वह क्या करता है, विधेयक को क्या करता है, सस्पेंड वीटो लगाकर, सस्पेंडिव यानी निलंबकारी वीटो, निलंबकारी वीटो लगाकर क्या कर देता है, उसको संसद में दोबारा भेज देता है कि आप इस पर थोड़ा दोबारा चर्चा करें, आप इसमें कुछ संशोधन करें, और इसके लिए वह दोबारा भेज सकता है। ठीक, तो ये सारी चीज़ें क्या है, विधायी शक्ति में आती हैं। विधायी शक्ति में एक बार फिर से देख लें, राष्ट्रपति कानून बनाने के लिए क्या होता है, संसद में सत्र को आहूत कर सकता है, सत्र अवसान करता है, विधेयक पर हस्ताक्षर करता है, तभी वह कानून बनता है। और या तो विधेयक पर हस्ताक्षर ना करे तो वह सलाह देने के लिए भेज सकता है कि आप इसमें ये सुधार कर सकते हैं, तो वह क्या करता है, निलंबकारी वीटो लगा सकता है। वीटो भी कई प्रकार के होंगे, उसकी हम चर्चा आर्टिकल 111 में करेंगे, उसमें स्पष्टता वीटो ही की चर्चा है, तो उसको हम आर्टिकल 111 में देखेंगे। अभी आप लोग केवल इतना समझ लीजिए। अब बात करेंगे आर्टिकल, सॉरी, अब बात करेंगे हम शक्ति यानी राष्ट्रपति की शक्ति, चार नंबर की शक्ति कौन सी है। हमने बात की सैन्य शक्ति, राजनीतिक शक्ति, विधायी शक्ति। अब बात करेंगे हम विवेकाधिकार शक्ति, विवेकाधिकार शक्ति। विवेकाधिकार शक्ति में नाम से ही है विवेक, विवेक अधिकार, मतलब अपने विवेक प्रयोग करे, अपने विवेक का प्रयोग करके वह इस शक्ति का प्रयोग करता है। यानी यह जो शक्ति का प्रयोग जो राष्ट्रपति होता है वह अपनी इच्छा अनुसार करता है। ठीक, तो यह प्रयोग कब की जाती है? इसका प्रयोग तब किए जाते हैं जब सरकार त्रिशंकु हो जाती है। क्या हो जाती है? त्रिशंकु हो जाती है। जब क्या हो जाती है, सरकार क्या हो जाती है, त्रिशंकु हो जाती है। अब त्रिशंकु का क्या मतलब है? त्रिशंकु से मतलब है, त्रिशंकु से मतलब है कि किसी की भी किसी पार्टी की भी सरकार ना बने। मतलब समझने के लिए उदाहरण देखते हैं, जैसे कि मान लीजिए कि सन 2024 में हमारे चुनाव होने हैं, उसमें मान लीजिए तीन पार्टी क्या हो रही हैं, चुनाव लड़ रही हैं, ए, बी और सी। ठीक, तो मान लीजिए कि ए, जो ए पार्टी है उसको भी पूर्ण बहुमत ना मिले, बी पार्टी को भी पूर्ण बहुमत ना मिले, सी पार्टी को भी पूर्ण बहुमत न मिले। नहीं, कुल मिलाकर जो तीनों पार्टी हैं उनमें से किसी भी एक पार्टी को भी पूर्ण बहुमत ना मिले। और आपको शायद पता होगा कि जो हमारा पूर्ण बहुमत किसे कहते हैं, तो जैसे कि हमारी लोकसभा में 545 सीटें होती हैं, 545 सीटें होती हैं, इसका एक बटा दो यदि आ जाए लोकसभा में किसी भी पार्टी का तो वह क्या होता है? पूर्ण बहुमत। पूर्ण बहुमत का मतलब दो सौ तिहत्तर, एक बटा पाँच सौ पैंतालीस का हम आधा करेंगे तो क्या आएगा? दो सौ तिहत्तर आएगा। तो जिस भी पार्टी की लोकसभा में दो सौ तिहत्तर सीटें आ जाती हैं तो वह क्या हो जाता है? बहुमत में आ जाती है। और जैसे ही वह बहुमत में आती है वो पार्टी, वह क्या हो जाती है? सरकार बना लेती है। सरकार बना लेती है यानी उस पार्टी का प्रधानमंत्री, मंत्रिमंडल, मंत्रिपरिषद बनने लगता है। तो किसी भी पार्टी को सरकार बनाने के लिए कितने सीटों की जरूरत होती है? दो सौ तिहत्तर सीटों की जरूरत होती है। तो यहाँ पर जैसे हमने बताया सन दो हज़ार चौबीस में चुनाव होंगे, ए बी सी पार्टी मान लेते हैं, तीन पार्टी हैं, तीनों ही पार्टी में से किसी को भी पूर्ण बहुमत नहीं आता है, अर्थात तीन, तीनों में से कोई भी पार्टी दो सौ तिहत्तर सीटें इकट्ठी नहीं कर पाती हैं। तो ऐसे में अब क्या हुआ, तीनों में से कोई भी पार्टी के पास बहुमत नहीं है, तो तीनों में से कोई भी पार्टी सरकार नहीं बना रही है। तो ऐसी स्थिति को हम क्या कहते हैं? त्रिशंकु होना। ऐसी ही स्थिति को हम क्या कहते हैं? त्रिशंकु होना। जब कोई भी पार्टी सरकार नहीं बना रही हो तो ऐसी स्थिति हम कहते हैं त्रिशंकु होना, यानी सरकार का त्रिशंकु होना। ठीक, तो ये थी त्रिशंकु की चर्चा। अब ऐसे में क्या करता है, अब राष्ट्रपति क्या करता है, जब सरकार त्रिशंकु हो जाती है तो राष्ट्रपति, जैसे सन दो हज़ार चौबीस में तीन पार्टी होती, तो राष्ट्रपति इन तीनों पार्टी में से अपनी इच्छा अनुसार किसी भी पार्टी को, किसी भी पार्टी के सर्वोच्च मतलब मुख्य नेता को क्या कर देती है, मुख्य नेता को प्रधानमंत्री बना देती है। और जो राष्ट्रपति है वो ऐसा कैसे करता है, अपने विवेक से करता है, यानी उसकी इच्छा जो भी होगी वह उसी पार्टी के नेता को क्या बना देगा, मुख्य प्रधानमंत्री बना देगा। और तभी इसको क्या कहते हैं, विवेक, विवेकाधिकार शक्ति कहते हैं, क्योंकि वह अपनी इच्छा से निर्णय ले रहा है। वह चाहे ए पार्टी के मुख्य नेता को प्रधानमंत्री बना सकता है, वह बी या सी किसी भी पार्टी में से, किसी भी पार्टी में से वह नेता को क्या बना सकता है, प्रधानमंत्री बना सकता है। मान लीजिए उसने ए पार्टी ए को क्या बना दिया, प्रधानमंत्री बना दिया। अब उसने क्या किया, प्रधानमंत्री बना दिया। अब राष्ट्रपति प्रधानमंत्री से कहेगा कि अब आप तीस दिन के अंदर अपना बहुमत सिद्ध कीजिए। यदि ए पार्टी का मुख्य नेता प्रधानमंत्री जो बन चुका है वह तीस दिन के अंतर्गत, तीस दिन के अंतर्गत अपने जो पूर्ण बहुमत, अपनी पार्टी का पूर्ण बहुमत अर्थात दो सौ तिहत्तर सीट दिखा देगा तो उसकी सरकार बन जाएगी। यदि तीस दिन के अंतर्गत वह दो सौ तिहत्तर सीट नहीं दिखा पाता है तो सरकार नहीं बनेगी। फिर क्या होगा, फिर दोबारा चुनाव कराए जाएंगे और फिर से क्या होगा, मतदान होगा, मतदान होगा, फिर से मतगणना होगी और फिर जो भी रिजल्ट आएगा उसको हम देख पाएंगे। तो ये थी क्या विवेकाधिकार शक्ति। एक बार फिर से देख लेते हैं। विवेकाधिकार शक्ति में क्या था कि इसका जो प्रयोग का है, जो राष्ट्रपति होता है वह अपनी इच्छा इच्छानुसार करता है। और इसका प्रयोग कब किया जाता है? जब सरकार त्रिशंकु हो जाती है। त्रिशंकु हो जाती है तो ऐसी स्थिति में राष्ट्रपति किसी भी एक पार्टी के नेता को मुख्यमंत्री सॉरी प्रधानमंत्री बना देता है और उससे कहा जाता है कि आप तीस दिन के अंतर्गत अपने पार्टी का बहुमत दिखाइए, अर्थात दो सौ तिहत्तर सीट दिखाइए। यदि वह तीस दिनों के अंतर्गत ऐसा नहीं कर पाता है तो वह क्या होता है, सरकार से बाहर हो जाता है और दोबारा से चुनाव करना पड़ता है। तो ये था हमारा विवेकाधिकार शक्ति। ठीक, चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं पांचवी शक्ति। तो ये है विशेषाधिकार शक्ति। विशेषाधिकार शक्ति देखते हैं विशेषाधिकार शक्ति में क्या है। तो विशेषाधिकार शक्ति में लिखा गया है कि राष्ट्रपति पर राष्ट्रपति पर दीवानी का मुकदमा चलाया जा सकता है, लेकिन फौजदारी का फौजदारी का मुकदमा नहीं चलाया जा सकता। ठीक, तो इसमें लिखा है कि राष्ट्रपति पर दीवानी का मुकदमा तो चलाया जा सकता है, लेकिन फौजदारी का मुकदमा नहीं चलाया जा सकता। ऐसा क्यों है, इसकी हम चर्चा करते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं दीवानी और फौजदारी में क्या अंतर होगा। दीवानी को हम इंग्लिश में कहते हैं सिविल कोर्ट और फौजदारी को कहते हैं हम सेशन कोर्ट। दीवानी में क्या होता है, जो भी छोटे मोटे केस होते हैं, ज़मीन से संबंधित, पैसे से संबंधित, ये सारे क्या आते हैं, दीवानी यानी सिविल कोर्ट के अंतर्गत आते हैं। और फौजदारी में क्या होते हैं, जो सजा के लिए उपयुक्त होते हैं, जैसे कि दंडनीय सजा के लिए क्या होते हैं, उपयुक्त होते हैं, जैसे कि किसी का मर्डर कर देंगे, हाफ मर्डर पर हो जाता है, या किसी पर जान से मारने की कोशिश करने पर ऐसा फौजदारी का मुकदमा लगता है, किसी को मार पीट देने से क्या होता है, फौजदारी का मुकदमा लगता है, तो इसे हम सेशन कोर्ट कहते हैं। तो क्या होता है, राष्ट्रपति पर दीवानी का मुकदमा तो चलाया जा सकता है, लेकिन फौजदारी पर फौजदारी का मुकदमा नहीं चलाया जा सकता, क्योंकि राष्ट्रपति को क्या होता है, फौजदारी का किसी भी सजा को माफ़ करने की क्या होती है, वह राष्ट्रपति किसी भी सजा को माफ़ कर सकता है, वह सेना की सजा को भी माफ़ कर सकता है और सेना की सजा को भी माफ़ कर सकता है, वह फांसी की सजा को भी माफ़ कर सकता है। तो इसलिए उस पर फौजदारी का मुकदमा नहीं चलाया सकता। मान लीजिए यदि राष्ट्रपति पर फौजदारी का मुकदमा चलाया जा जाए और उस पर केस हो, उस पर यानी अपराध सिद्ध भी हो जाए, उसको फांसी भी दी, मतलब फांसी की सज़ा दीजिए दी जाए या उम्र कैद की सज़ा दी जाए, तो चूंकि उसके पास अधिकार है कि वह किसी भी सज़ा को माफ़ कर सकता है, सज़ा को माफ कर सकता है। तो जैसे ही उसे सजा सुनाई जाएगी वह तुरंत ही अपनी सजा को माफ कर लेगा, क्योंकि वह राष्ट्रपति है, उसको पास यह अधिकार है, इसलिए उसको फौजदारी पर मुकदमा नहीं चलाया जा सकता। लेकिन इसमें एक और बात कही गई है कि जैसे ही वह अपने राष्ट्रपति पद से हटेंगे, जैसे ही उस वो अपने राष्ट्रपति पद से हटेंगे, तुरंत ही उसके बाद ही वह क्या हो जाता है, उन पर वो जो फौजदारी का मुकदमा लगाया जा सकता है। यानी जैसे, जैसे कि मान लें कि उन्होंने अपने राष्ट्रपति पद, जैसे राष्ट्रपति के कार्यकाल में उन्होंने किसी का मर्डर कर दिया, तो उस समय उनको क्या होगा, फौजदारी का मुकदमा नहीं चलेगा, यानी सेशन कोर्ट का मुकदमा नहीं चलेगा। लेकिन जैसे ही उनका कार्यकाल खत्म होगा, फिर तुरंत ही उन पर क्या होगा, फौजदारी का मुकदमा चलाया जाएगा और उनको सजा दी जाएगी। ठीक, तो ये भी इसमें बात कही गई है। ठीक, तो विशेषाधिकार शक्ति में इतना ही है। अब एक और शक्ति है क्षमादान शक्ति। क्षमादान शक्ति, इसकी चर्चा article 72 में है। ठीक, तो जो article में है उनकी चर्चा हम बाद में करेंगे, तो इसकी चर्चा article 72 में है। और जैसे कि हमने बताया था वीटो पावर, वीटो, वीटो शक्ति, यानी वीटो की चर्चा 111 में है, ये भी हम article में ही करेंगे क्योंकि इनके स्पष्टता एक article दिए गए हैं, तो इनकी हम चर्चा उसी में करेंगे। अभी हमने किस किस को देखा, अभी हमने देखा सैन्य शक्ति को, राजनीतिक शक्ति को, सैन्य शक्ति, राजनीतिक शक्ति, विधायी शक्ति और विवेका विवेकाधीन शक्ति, और लास्ट में देखा हमने विशेषाधिकार शक्ति। तो ये सारी शक्तियाँ थी। दो शक्तियाँ रह गई हैं, क्षमादान शक्ति और वीटो शक्ति। क्षमादान शक्ति की चर्चा article 72 में जो हम आगे पढ़ेंगे, और इसमें भी जो वीटो की शक्ति है वह क्या है, article 111 में, उसको भी हम आगे पढ़ेंगे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, धन्यवाद।